हेलो डियर इस्टुडेंट्स आज हम लोग प्रासधरन यानि कंडिलीवर वीम की बारे में पढ़ने जा रहे हैं तो से पहले को पता है कंडिलीवर वीम क्या होता है कंडिलीवर वीम का एक शिरा आबद्ध होता है और एक शिरा मुक्त होता है एक शिरा जो अबद सिरा होता है उसी शिरे पर bending moment के मान दिक्तम आता है अतर हमें अधिक्तम bending moment अधिक्तम shear force के लिए धरन के डिजाइन करनी होती है तो हम यहां पर प्राजजरन की लिए जनरली जोसका आबद सिरा होगा, वही पर हम गर्णा करके सभी घटक के अधारण करेंगे. मुक्त सिरा का जो वैलू होती है, मुक्त सिरा के जो माफ होती है, उस उता अपने से माल ले जाती है. जैसे पहले प्रास्जरन के बारे में कुछ यहां पर विस्ष्था है वो देख लेतने हम लोगें प्रास्जरन का एक सिरा पूर्ट है मुक्त होता है अथार्थ बाहा निकला होता है हवा में लटका होता है तो था दूसरा सिरा दीवार या अस्तम से पूर्ण रूप से फिक्स होता है या बधा होता है चज्जों में संसेड जरोखों बालकनी पोर्च प्रबेश्टवार आद के सामने प्रासधरन तो था प्रासधरन आलंब की दीवार में भली भाती हाबद रहना चाहिए ताकि यह पलट न जाए प्रासधरन के निर्माड में पर्याप साधान रखने पड़ती है क्योंकि इसके आबद सिर्य पर आयठन इस चीज में बिता दें आपमको प्रासधरन के आबद सिर्य पर रिडात्मक नमनागोड या रिडात्मक बेंडी मोमेंट उत्पन होता है अता हमें इस आबद सिर्य पर जो भी रिडात्मक देना है वो हमें काफी सौधानी पूर्वक और अच्छी दर्स देना होता है प्रासधरन में जैसा हम जानते हैं सिंगलिस रिडात्मक कंक्रीट बीम या अससबी बीम में तनन छित्र एक धरन होती है तनन छित्र नीचे और समेडन छित्र उपर होता है लेकिन एक प्रासधरन में एक प्रासधरन में इस प्रासधरन का एक शिरा बद्ध है एक शिरा मुक्त है प्रासधरन का तनन छित्र उपर और कंप्रेशन छित्र नीचे या इसका उल्टा होता है Phi अतहीं इसकी शीमित लंबाई तक ही बाहर बढ़ाना पड़ता है सोद॥ौ रंभे धरन के तुलना में प्राअ धरन में चार गुना आदिक बंकना गुड़ उत्पन होता है तो ये था हमारा एक प्राश स्लाइब प्रास धरन की वीजिशता अब हम लोग जो है इसके डिजाइनिंग का पैर दो कर देखते हैं डिजाइनिंग का सल落लिण पह बता देओं प्राश स्लेब या प्रास धरन सद्स्रेव स्प्लंबा कार सेप में बनायता है कि ईशिल बनायता है कि आपद दसिर्या जिसका यहाँ पे है आपद दसिर्या पर हमें अधीत확 सीर फोस जिएतंब बेंडर्ण र 흥न करवाना है अथा यहाँ पर हमें धरन की गहराई अधिक रखनी चाहिए मुक्त शिरे पर बेंडे मोमेंट सुन होता है या सियर फोर्ट भी सुन होता है आता है हमें एकदम हो सकता नहीं यह खंड की माप के लेकिन फिर भी हम लोग धरन को आकार देने के लिए एक अच्छा दिखने के लिए क्या दें हमें यहां पे एक सवलंबा कार सेप मैंने इस सीरे पर बढ़ते हुए आगे चलके हम इस तुछ को काम कर देते तक इससे हमाई जो कंक्रीट का जो प्रियोग हो रहा है यहां पे वह हमारा इतना बच जाता है और इससे हमारी स्रेशना मित्टेपई हो जाती है आए अब एक ट्रविपक सकते हैं यहां पर अब आधि सकते हैं यहां पर गहराई ज़्यादा रखी कई कंutel गायए कैसे रखी गह जो है मिसको है चरण बद क manually कि दे register के सिर से देखते हैं मारा पहला से अर संगे giant पहुए पाट इसमाल L is equal to L plus D by 2 अब जैसे पता आपको होगा सुदा अलम्बित में दो अलम्ब थे इसके तो हमने L plus D लिया था यहां चो कि इसका एक ही अलम्ब है इसलिए हम L plus aningus D by 2 लेंगे इसमें जुने उनतम लिलेंगे दूसरा पोँमेंत हमारा Courant की अनमानिद में जैसे बताया है मैंने यहां दो shape बन रहा है एक shape बन रहहा यहां पर स्यफ बन रहा है यह हमारा इस सरह से हैं एक यहां बन रहा है जो हमारा छोटा आक्रिती बनी है चोड़ाई दुनों की सेम है दुनों की चोड़ाई यहां पर सेम है दुनों सेम है लेकिन गहराई दुनों की डिफरेंट हो गई इसलिए हम हमीशा हर काम आब अद शिरे पर करेंगे मुक्त शिरे वह अपने से तैय करेंग और मुक्त-सर्य पर जो गहराई होती है वो 100-200 अभर ने से माल लेते हैं, यहां पर D is equal to part 24 यह और जोड़ाई जोड़ाई होती है, जो भी गहराई होती है, जोड़ाई होती है, जोड़ाई नियुक्तर यहां पर है, इससे कर्मान लगाना है बहुत ज़ता इसमें हमें जो है विस्टिशन नहीं करना है बस एक हमें अपने अन्भाव से एक खंड की साइज तैकल लेना है अब आते हैं भार पे भार में हमारा पहला अध्यरुपित भार जो प्रस्में दिया होगा इसके उपर कौन सबार लगा पॉइंट दो लगा हुआ है वपर सबीया होगा दूसरा हमारा स्वेंग बहार जो हमारे लिए यहां पर पर ध्यान और एक सम्रमबाकर आकरतिका है आकरतिका धरन का शम्पूर भार इस converting खाल निकालघेंगे किसी बस्तु का शार्ब five आध्ण गुडंत वह इक लिए ओकरतिका सम्पूर भार मार्ट फोल आयतन गुडंत १ हा रिच आधन क८र दंगे שकी प्रॉन एक सम लंबा का राकृति का चत्रफल निकालने के लिए यह बैलू प्लस यह बैलू बाइटू यह बैलू प्लस यह बैलू बाइटू इन्टू इसकी एरिया इसकी फरेंट एरिया दोर इसकी फरेंट एरिया इन्टू इसकी मुट्टाई तो D, यहां की माफ है, D' यहां की माफ है, D' यहां की माफ है, D' प्लस D' बाई 2 इंटू यल, is equal to इसकी area हो गई, area इंटू इसकी B, इसका आयतन होके, आयतन गोड़े, घन तो कितना, इसकी आर्सेशीग बनाना है, आर्सेशी घन गोडर इसकी तो कितना होता है, 25,000 Nवर इसका पूरा स्थेज़न का भार, गड़ना करनी अतिया वश्यक होगी माना स्वेहं का भार आबद सेरे से एक्स बार दोरी पर कारी कर रहा करेगा अब हमें स्वेहं का भार के लिए एक्स बार कैसे निकालना है देखिए यहां पर एक मैंने अलग समझाया है किसी समनबाकार आकृति का गुरुत केंद्रे के ल यह चोटी भुजा है और रही हिसकी उचाहि एज है तो हमें हमेशा बड़ी भुजा के से कित्म दोरी पर इसका जी होगा e हमें निकालना है माना हुआ दोरी हमारी यहां बड़ी भूजा से y bar है तो y bar is equal to बड़ी भूजा प्लस छोटी भूजा का दो गुना अनि a । 2B upon बड़ी भुजा प्रच छोटी भुजा इंटू हाइट जी है हमारी उसकी है इस तरह से बड़ी भुजा से दोरी कितनी है य बार निकल के आगया सेम एही पॉइंट जो है हमारा यहां लागू होगा यहां देखी हमारे एक समलगर आकरती है इस आकरती में यहां पर आपान बड़ी भुजा प्ला छोटी भुजा इंटू पूरी लेंद्ध है पूरी हाइट बाई थ्री इस तरह से हमारा एक्स बार निकल गया आप देखा जाए आगला स्टेप मारा क्या इससे सबको पता है सिमलर रेश्टेप होते डियाइन करने के लिए चाहे वह आपका अधिक्तम नमान अगोड के में हम जो है दो पार्ट में ने कम करेंगे एक द्धर रुपित भार फार इंपोजट इंपोज भिसował अधरुपित भार पहर के लिए बैंडिंग वेलेए बैंडिंग मोमेंट तोकि अब आप देख सकते हैं यहां पर अद्धर 50 भार्ँरईंग लगा हुआ है विडिल के लिए हमारा बेंदिंग मोमेंट के अजितम कहा होगा आब अब अदसरी पर होगा कितना होगा डबलू अले स्कॉर बाई 2 नूटरेंट 2 मीटर यह निकालेंगे और यहाँ श्वेंग भार का हमने संपूर भार निकालिया हम्में कितना भार कार्यकरा स्वयंग का यह निकाल लिया तो आबादु सिरेके साफ पे स्वयंग का भार का मोमेंट तो बल उन्रों भी उसके दूरी w x बार w x निकल गया, इस तरह से हमारा यहां पे इसका मोमेंट्रि!짝 इसका जोड़辱 pol X फइब गुड़ा करके अभीकल्प नमान आगुड निकाल लेंगे अब यही अभीकल्प नमान आगुड जो होगा एक बार समईडन्य चित्र प्रदोंधी आगुड के लिए विज किया जाएगा एक बार तननल्प चितली के लिए योजिए जाएगा एक बार कम्प्रेशन के लिए एक यग्या नहीं चीक के लिए भार ते क्या लिए एक आगले श्टेप में अब आते हैं हमारे उदाशी नच, यह हम पता है कि सब हमारे लिए जरुड़ी स्टेफ होते हैं, उदाशी नच निकाल लेंगे, उत्तुलबुजा निकाल लेंगे, फिर आगे जो है, हम सम्मिधन छितर का प्रददी हागुडु फामूला, मूझ के मान जो नमना घुड़ आया हुआ है, अधिक्तिय हम वाला, उरक लेंगे, यहां से दी प्रददी हो जाएगा, इसे दी में हम जो है, कुछ उचित प्रवाइक कबर जोड़कर, यह पता कर लेंगे कि हमारा जो प्रददी यहां पे है, और जो हमने माना रहां पे हैं, उन्दों में क्या डिफरेंट है, और डिफरेंट कम थोड़ा से लंब सम बराबर होता है, तो हम इसको हम लोग लबग मानते करना हासा ही चल लाई है, जो यहां मिलता है, इस उकले के आगड़ना धुराई जाती है, आगड़ना बढ़ाई जाती है, तननंशित का इस तरह से हमारा जो है, डिजाइन का पार्ट वन कम्प्रिट होता है, विभीन भागों का उन्द्राण करना, अब इनकी जांच करना, जांच में नहुंतम इस पात की मात्रा की जांच, क्या होता है, जुरूपार्ण एटी यो जुकल जुरूपार्ण एटफाफ बीडिय पर फवाई से निकाल लेंगे, और जो हुने यहाँ एटी प्रूप किया हुआ है, यह एटी हमारा जो है एटी यो से अधिक होना चाहिए, यह तो पता होना चमय है, कर्तन में जांस, कर्तन में जांस के लिए हम लोग जो है, सुद्ध पार्ट हमेशा बताया था हमने बेड पतान बलगी तम कहां पर होगा, आब अद्ध शेरी पर होगा, तो अचो कि भार के प्राट बाहर का है, दो प्राट बाहर हमारा अध्रुपित भार यूडल सेप में है, एक भार स्वेंग का भार विंदू रूप में एक जगा लटका हुआ है, तिसरा यह से जो है अध्ध इन दोनों को जोड़कर हम लोग जो है total shear force निकाल लेंगे total shear force में 1.5 जोड़ा करके हम लोग अभिकल बहार में बदल लेंगे हमको पता है कि एक हमको चीछ पता यहाँ पे है कि एक आबद एक प्रास धरन के एदिमुक्त सिरे पर बिंदू बहार लगा हुआ हो तो इस कारण से आबद सिरे पर shear force F is equal to बनेगा इन तो इस आबद सिरे के दाइने तरफ सभी लगे बलों का भिजगरती हो जो कहीं बल लगा हुआ इनको जोड़ लेंगे तिस तरह से हम लोग shear force में डबल लू आएगा यह टिन फोलिये का के था यह जाएंग के जिएट पर पॉरी डिजाइनी का सिरे सबेर में इस सब्सक्राइब करें कैसे होता है धन्य वाद